हलो दोस्तों, आईए देखते हैं कि ढोलू और भोलू सुबा उठकर क्या चर्चा करने वाले हैं? शुप्रभात भोलू शुप्रभात भोलू, कल का दिन बहुत अच्छा बीता, कोण पहचानों खेलने में बहुत मज़ा आया बचों, चलो नाश्ता कर लो अरे भोलू, जरा इस पिस्कुट को तो देखो, इसमें कितने कोण बन रहे हैं? भोलू, इसमें चार कोण बन रहे हैं, यह देखो, एक, दो, तीन और चार पिल्कुल सही धोलू, अच्छा बताओ कि यह सारे किस तरह के कोण है, या सारे समकोण है हाँ धोलू, चलो अब जल्दी से नाश्ता कर लो, हमें सफर के लिए निकलना है जैसे ही भोलू और धोलू होटल से बाहर निकलते हैं, भोलू की नजर एक दुकान के दर्वाजे पर बाहर की तरफ लिखे हुए एक शब्द पर जाती है देखो भोलू, इस शब्द इन में भी कुछ कोण बन रहे हैं, क्या तुम पहचान सकते हो? हाँ धोलू, इसमें तो मेरे हिसाब से दो कोण बन रहे हैं, एक और दो मुझे भी ऐसा ही लगता है क्या भोलू और धोलू का जवाब सही है? क्या इस अक्षर एन में केवल दो ही कोण है? इसके बाद भोलू और धोलू अपनी कार में बैठकर सफर पर निकल जाते हैं सफर के दोरान उन्होंने कुछ वस्तुमें देखी और उनकी एक सूची बनाई आप भी इन वस्तुमों को ध्यान से देखिए और इन में बनने वाले अलग-अलग कोण को पहचानिए तो आज हमने ढोलू और भोलू के साथ आसपास की वस्तुमों में कोण को पहचाना अब आप भी अपने आसपास की वस्तुमों में कोण धूंडिये? धन्यवाद